माफिया मुख्तार अंसारी के बाद अब उसके विधायक बेटे अब्बास अंसारी की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। सुभाषपा से विधायक अब्बास अंसारी को ईडी ने सलाखों के पीछे रखा है तो अब गाजीपुर की पुलिस भी अब्बास की क्राइम हिस्ट्री पर काम करेगी। इसके लिए गाजीपुर की पुलिस ने मोहम्मदाबाद थाने से क्राइम हिस्ट्री के लिए टीम गठित कर दी है और अब्बास अंसारी के जितने भी क्राइम हैं, अब उसकी क्राइम हिस्ट्री शीट बनाई जा रही है। बताया जा रहा है कि जो गाजीपुर पुलिस क्राइम हिस्ट्री बना रही है, उसमें अब्बास अंसारी पर कई मुकदमे दर्ज हैं, जिसमें मऊ, गाजीपुर और लखनऊ में मुकदमे दर्ज हैं। उसी के तहत अब क्राइम हिस्ट्री बनाई जा रही है। गाजीपुर के एसपी ओमवीर सिंह ने बताया कि अब्बास अंसारी के ऊपर गाजीपुर, मऊ और लखनऊ में कई संगीन मुकदमे दर्ज हैं और चूँकि उनका गृह जनपद गाजीपुर है और वह मोहम्मदाबाद के रहने वाले हैं, इसीलिए उनकी हिस्ट्री शीट वहां खोली गई है, जिसके कि उन पर दर्ज सभी मुकदमों की निगरानी ठीक से हो सके। एसपी गाजीपुर ने बताया कि हिस्ट्री शीट संख्या चौंतीस ए है। अब्बास अंसारी के ऊपर यूपी विधानसभा चुनाव के दौरान मऊ में भड़काऊ भाषण आदि आपराधिक मुकदमों की जांच चल रही है। हालाँकि उन मुकदमों में उच्च न्यायालय में मामला लंबित है और फिलहाल ईडी अब्बास अंसारी को जेल के सलाखों के पीछे रखी है।
ये अब्बास अंसारी सन ऑफ मुख्तार अंसारी, ये मूल रूप से यहीं गाजीपुर के रहने वाले हैं और इसके विरुद्ध कई अभियोग पंजीकृत हैं। जनपद लखनऊ में भी हैं, जनपद गाजीपुर में भी हैं, मऊ में भी हैं और बड़े गंभीर प्रकृति के अभियोग हैं जिसमें गलत तरीके से फॉल्स डॉक्यूमेंट के आधार पर आर्म्स लाइसेंस प्राप्त करने का, उसके माध्यम से अवैध रूप से उनको प्राप्त करके और इस्तेमाल करने का, इसके अलावा ज़मीन इत्यादि पे भी अवैध तरीके से खरीद फरोख्त के आरोप हैं जो गंभीर आरोप हैं और उसी आरोपों के उन्हीं इनकी आपराधिक गतिविधियों को और आपराधिक इतिहास को देखते हुए जनपद गाजीपुर से हिस्ट्री शीट खोली गई है ताकि इन पर निरंतर निगरानी रखी जा सके।
ये इनका जो गृह थाना है मोहम्मदाबाद, ये केस हिस्ट्री वहीं खुली है।
हाँ, सामान्य रूप से जो हिस्ट्री शीट है पुलिस रेगुलेशन के आ, अनुपालन में जो गृह जनपद का थाना होता है उसी पे खुलती है, क्योंकि ज़्यादा ज़रूरत वहीं की निगरानी की। इसके बाद अगर कोई अपराधी कहीं और भी जाता है तो उस थाने को भी सूचित कर दिया जाता है कि भाई इस इस तरह से ये यहाँ के हिस्ट्री शीटर हैं, अगर कहीं और रह रहे हैं तो वहाँ भी इनकी सतत निगरानी की जा सके क्रियाकलापों की।
ये सर सुनने में आया है कि इस जो केस हिस्ट्री खुली है इसमें जितने भी कहीं कहीं के भी मुकदमे जहाँ भी दर्ज होंगे वो यहाँ पे इंगित होंगे।
हिस्ट्री शीट, केस हिस्ट्री नहीं, ये हिस्ट्री शीट कहलाती है और हिस्ट्री शीट में यथासंभव ये जानकारी प्राप्त की जाती है, न केवल उस जनपद और उस थाने के जहाँ जहाँ भी आपराधिक इतिहास है वो सारा ही आपराधिक इतिहास हिस्ट्री शीट में अंकित किया जाता है।
जी। और आप उसको यहाँ मॉनिटरिंग करेंगे।
हाँ, निश्चित रूप से हिस्ट्री शीट खुलने के बाद उसके पुलिस रेगुलेशन में प्रावधान है, उसकी चेकिंग होती है। उस चेकिंग का इंदराज जो थाने का रजिस्टर नंबर आठ, जिसे हम विलेज क्राइम नोटबुक कहते हैं, उसमें एक भाग होता है, पांचवा भाग, जिसमें सभी हिस्ट्री शीटर्स की साल में निगरानी का जांच का उल्लेख लिखा जाता है, कौन अधिकारी गया, किसने किया, वो मिला नहीं मिला, वर्तमान गतिविधियां क्या हैं, इस पर पूरा लिखा जाता है।
जी, इसकी जो कोई संख्या पड़ी है सर इसमें इनके हिस्ट्री शीट की चौंतीस ए है शायद।
हाँ, निश्चित रूप से इसमें हाँ चौंतीस ए इसकी हिस्ट्री शीट संख्या है। धन्यवाद।